नमस्कार मेरे प्यारे दर्शक, हमारे YouTube चैनल अद्भुत स्टोरी में आप सभी का स्वागत और हार्दिक मैं अभिनंदन करता हूँ। मैं हूँ दीपक, आप देख रहे हैं हमारा YouTube चैनल पर आप सभी दर्शकों का मैं हार्दिक अभिनंदन और हाथ जोड़कर विनम्र स्वागत करता हूँ। आज की कहानी बहुत ही अच्छी होने वाली है। दोस्तों, अपने आप के ऊपर कभी घमंड नहीं करना चाहिए। भगवान ने आपके लिए पैसा दिया है तो उसका दुरुपयोग नहीं किया करना चाहिए। अपनी बुद्धि का दुरुपयोग नहीं करना चाहिए। अपने आप को अमीर मत नहीं समझना चाहिए। अपने ज्ञान का दुरुपयोग बिल्कुल ना करें। आज की कहानी बहुत ही अच्छी होने वाली है। श्रोताओं, एक समय की बात है, एक गुरुजी थे, उनके पास जो शिष्य थे वो शिक्षा ग्रहण कर रहे थे। दोस्तों, गुरुजी शिक्षा ग्रहण करवा रहे थे और अप, उन्हें अपनी विद्या का ज्ञान दे रहे थे। धीरे धीरे क्योंकि जो उनके शिष्य थे उनके अंदर किताबों का ज्ञान था, किताबें पढ़ी थीं, लेकिन संसार का ज्ञान नहीं था उनके पास, बुद्धि का ज्ञान नहीं था। दोस्तों, किताबों के साथ साथ मुझे में आपको संसार का भी ज्ञान होना चाहिए, दुनिया का भी ज्ञान होना चाहिए। श्रोताओं, तीनों शिष्यों की, तीन शिष्यों की उनकी विद्या पूर्ण होती है। गुरुजी कहते हैं अपनी विद्या दिखाओ लोगों को और जाओ, धर्म का पंचम लहराओ, लेकिन इस जो शक्ति है, इस जो मैंने आपको ये विद्या दी है, इसका गलत प्रयोग मत करना, गलत दुरुपयोग मत करना, नहीं तो ये आपको विनाश कर देगी, आपका मौत के कारण बनेगी। कहते हैं महारामायण में रावण पर बहुत शक्तियां थीं। रावण की अपनी ही शक्तियां उसको मौत के घाट ले गईं, क्योंकि रावण को अपने ऊपर अहंकार था, अपने ऊपर घमंड था, जिसने स्वयं अपने काल को अपनी पार्टी से बांध रखा था, फिर भी रावण नहीं बच पाया। जब शिष्यों से गुरुजी ने कहा, जाओ आपकी विद्या पूर्ण हुई, इस विद्या का दुरुपयोग ना करना, धर्म का पंचम लहराना।
अब तीनों शिष्य गुरु जी की आज्ञा पाकर बाहर संसार में चल देते हैं। चलते चलते उन्हें रास्ते में एक रामधनी नाम का व्यक्ति मिलता है। वो व्यक्ति पढ़ा हुआ नहीं था, लेकिन उसके पास बुद्धि थी, दिमाग था। उसने कहा तीनों शिष्यों से कि भैया, आप अपनी धर्म का प्रचार करना, मुझे भी अपने साथ लिए चलो। उन्होंने कहा, तू अनपढ़ है, तू गमार है, तू मेरे साथ क्या करेगा जाके? उसने हाथ जोड़कर कहा, भैया मुझे ले चलो ना, मैं आपके पीछे पीछे चलूँगा। तो बोले, एक बोला कि चलो इसे लिए चलो ना, ये मेरे पैर से थोड़ी चलेगा, ये तो अपने आप से चलेगा। चलते चलते श्रोताओं जंगल आ गया। उन्हें भूख लगी तीनों को, लेकिन उनके पास किताबें पड़ी थी, लेकिन पेड़े पे चढ़ने का ज्ञान नहीं था। अब अनपढ़ व्यक्ति था, वो तो घूमता रहता था। वो पेड़ पर चढ़ रहा था। चढ़ के उसने पहले फल अपने आप खुद खाए, फिर इन तीनों के लिए ऊपर से डाले, तब इन्होंने खाए। कहते हैं हर जगह पढ़ाई से काम नहीं चलता है। अब भाई तीनों लोग चलने लगे हैं, रामधनी पीछे चलता है। चलते चलते एक जंगल में पहुंचते हैं तो क्या देखते हैं, वहां हड्डियां पड़ी हुई हैं। अब हड्डियां पड़ी हुई हैं तो तीनों शिष्य आपस में विचार करते हैं कि हड्डियां किसकी हैं। तो रामधनी कहता है ये हड्डियां जंगल के राजा शेर की हैं। कहा तुम झूठ बोल रहे हो, ये शेर की हड्डियां नहीं हो सकती हैं। रामधनी ने कहा कोई बात नहीं, मैं झूठ बोल रहा हूं। कहा चलो आगे चलें। अब तीनों शिष्य बोले मैं आगे नहीं जाऊंगा, मैं अपनी विद्या का इसी पे प्रयोग करूंगा। श्रोताओं, जब सुबह हुआ तो उन्होंने एक शिष्य ने सारी हड्डियां इकट्ठी की। कहा हे मेरे प्यारे गुरुजी, गुरुजी की कृपा से ये हड्डियां जिस किसी जानवर की हो वो जानवर का कंकाल बन जाए। अब गुरुजी की कृपा से हड्डियां आपस में एकत्रित होने लगी, हड्डियां एक कंकाल का रूप बन गई। रामधनी कह रहा है भैया ये गलत है, इस सृष्टि के विरुद्ध है। जो प्राणी मर जाता है उसे जीवन दान देना कोई हक नहीं है, क्योंकि जो आया है उसे जाना है। वो बार बार उनको समझा रहा है, ये बार बार उसे फटकार रहे हैं, उसकी बात को नहीं मान रहे हैं।
अब क्या होता है श्रोताओं, उसमें एक जो था विद्वान, लेकिन उसके अंदर, इन लोगों के अंदर किताबों की बुद्धि थी, किताबों का ज्ञान था, संसारिक ज्ञान नहीं था। उसने हड्डियां इकट्ठी हो गई, कंकाल बन गया। दूसरे दिन दूसरा शिष्य बोला, मुझे ऐसी विद्या मालूम है कि इसमें कंकाल को, जिसका कंकाल तुम वो ही खाल डाल दूंगा, वो ही चमड़ा डाल दूंगा। अब वो कहता है, गुरु जी की कृपा से इस पे ये जिसका शरीर हो वो चमड़ा इस पर बन जाए। गुरु जी की कृपा से उस पर कंकाल पर चमड़ा बन जाता है। अब वो चमड़ा शेर का बहुत खूंखार शेर जैसा बन गया। अब खूंखार शेर जैसा बन गया। उधर रामधनी कहता है, भाई ये गलत है, गलत है, लेकिन उसकी बात कोई नहीं मान रहा है। अब तीसरा दिन हुआ, सुबह हुआ, बोला कि मुझ में प्राण डालने की मुझे विद्या आती है, मैं इसमें प्राण डालूंगा। रामधनी हाथ जोड़कर कह रहा है, पैर पकड़ रहा है, ऐसा मत करो, ये मेरे सृष्टि के विरुद्ध है, भगवान के आपको माफ नहीं करेंगे। लेकिन उसने नहीं माना। अब रामधनी तो कहा, तुम जा, जान डाल रहे हो तो डालो, मैं तो जा रहा हूँ। रामधनी दूर जाकर एक पेड़ के ऊपर चढ़ गया और वहां से देख रहा है। अब जो जान डालने वाला विद्वान था उसने कहा, हे गुरुदेव, कृपा आपकी इसमें जान पड़ जाए। अब उस शेर में जान पड़ गई। जंगल का राजा शेर था और वो बहुत ही खूंखार था। खूंखार शेर ने जैसे ही देखा, अपने आगे तीन व्यक्तियों को देखा, तीन मानवों को देखा, उस शेर ने उन्हें जिंदा तीनों को खा लिया, क्योंकि शेर तो मांस का भूखा होता है। उससे ने अब ये बात रामधनी देख रहा है, ऊपर पेड़ थे, थे। रामधनी कह रहा अगर ये लोग बात मान लेते तो आज ऐसा अनर्थ नहीं होता है। इस कहानी से मुझे यही शिक्षा मिलती है कि मुझे कोई काम ऐसा नहीं करना चाहिए जो सृष्टि के विरुद्ध हो। मुझे अपने ऊपर काबू करना चाहिए, गलत काम नहीं करना चाहिए, क्योंकि मर्यादा में रहना चाहिए। जो हमें शक्ति मिली है, भगवान ने विद्या दी है, उसका कभी गलत प्रयोग नहीं करना चाहिए, उसका दुरुपयोग नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो तीनों मूर्ख थे, उन्हें कापी किताबों का ज्ञान था, संसार का ज्ञान नहीं था, संसार में नहीं घूमे थे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दो। आपके एक कमेंट से कमेंट भी कर दिया करो, एक कमेंट से मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है। जय हिंद, वंदे मातरम।